वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों, exam preparation में मैं प्रियंका एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूं। और आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जो पिछला टॉपिक चल रहा था fundamental rights, उसी को कंटिन्यू करेंगे। भाग तीन में मौलिक अधिकारों को हम लोग पढ़ते हैं, उसी को कंटिन्यू करना है। डेली दोपहर एक बजे आप इस क्लास को देख सकते हैं। जीएस की सब्जेक्ट वाइज सीरीज चल रही है, Indian geography, modern Indian history और उसके बाद अब Indian Polity कंटिन्यू की गई है, जो कि आपके एग्जाम जैसे जैसे पास आ रहे हैं वैसे सारे सब्जेक्ट कंप्लीट किए जा रहे हैं। अब इन क्लासेस की आपको पीडीएफ प्राप्त करनी है, पीडीएफ कोर्स ज्वाइन करना है या अदर कोई पेड कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं यूपीपीसीएस या फिर RO aro जैसे री एग्जाम होने वाला है उसके लिए, अदर स्टेट पीसीएस के लिए भी कोर्सेज अवेलेबल हैं। इसके लिए आपको गूगल प्ले स्टोर से study for civil services का ऐप डाउनलोड करना है और जिससे आप अपने कोर्स को परचेज़ करेंगे तो Gyan sir coupon code apply करके ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कोर्स से रिलेटेड जानकारी हो गई, इंपॉर्टेंट है आपके लिए क्योंकि बेस्ट स्टडी मटेरियल आप पा सकते हैं study for civil services के जरिए से और आपके सिलेक्शन के लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे अपनी क्लास को कंटिन्यू करते हैं। तो पिछली क्लास में हम लोगों ने मौलिक अधिकार में जो स्वतंत्रता का अधिकार है, उससे पहले समानता का अधिकार है और साथ में शोषण के विरुद्ध अधिकार है, इनको देख लिया था। एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिए। सबसे पहले हमने पढ़ा आर्टिकल चौदह से लेकर के आर्टिकल अट्ठारह तक समानता का अधिकार, जो कि पहला अधिकार था। दूसरा आता है उन्नीस से बाईस तक लेकर के जो आता है, उन्नीस से लेकर के बाईस तक जो आर्टिकल हैं वो आ जाएंगे स्वतंत्रता के अधिकार में, और आर्टिकल तेईस और चौबीस था शोषण के विरुद्ध अधिकार। इतना हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था। अब fundamental rights में धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार आता है आर्टिकल पच्चीस से लेकर के आर्टिकल अट्ठाईस तक, इनको डिस्कस करेंगे। आर्टिकल पच्चीस से लेकर के आर्टिकल अट्ठाईस तक ये कुल देखेंगे आप चार आर्टिकल हैं, जिसमें सबसे पहला है पच्चीसवां आर्टिकल, अंतःकरण की और धर्म के अबाध रूप से मानने, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता। अर्थात इसके तहत प्रत्येक व्यक्ति को अंतःकरण की स्वतंत्रता के साथ साथ धर्म को मानने, उसका आचरण करने, प्रचार करने की स्वतंत्रता दी गई है। और इसी के तहत जो धर्म परिवर्तन का मुद्दा है वो भी इसी में आ जाता है। तो आर्टिकल पच्चीस याद रखिएगा, अंतःकरण की और धर्म के अबाध रूप से मानने, इसका आचरण करने और प्रचार करने की स्वतंत्रता है, ये एक प्रकार का मौलिक अधिकार है। आर्टिकल छब्बीस याद कीजिए, धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता दी गई है। तो आर्टिकल पच्चीस के तहत हम लोगों ने देखा व्यक्तिगत स्तर पर धार्मिक स्वतंत्रता का प्रावधान था, लेकिन आर्टिकल छब्बीस में सामूहिक स्तर पर धार्मिक स्वतंत्रता को सुनिश्चित किया गया है। अब इसके तहत प्रत्येक धार्मिक संप्रदाय को कई सारे अधिकार दिए गए हैं, जैसे धार्मिक और दान के उद्देश्य से संस्थाओं की स्थापना करना। दूसरा हो जाता है अपने धार्मिक मामलों को प्रबंधित करने का भी अधिकार है। चल और अचल संपत्ति के अर्जन और स्वामित्व का भी अधिकार दिया गया है इसी के तहत, और ऐसी संपत्ति का विधि के द्वारा प्रशासन का अधिकार होगा। हालांकि धार्मिक संस्थाओं को ये अधिकार लोक व्यवस्था, सदाचार और स्वास्थ्य के अधीन ही दिए गए हैं। तो आर्टिकल छब्बीस आपको याद रखना है, ये सामूहिक स्तर पर धार्मिक स्वतंत्रता।
सुनिश्चित कराई गई है। अब आर्टिकल 27 देख लीजिए, इसमें दिया गया है किसी धर्म विशेष की अभिवृद्धि के लिए करों के संदाय के बारे में स्वतंत्रता। अर्थात भारत देखिए पंथ निरपेक्ष राज्य है, लेकिन पंथ निरपेक्ष छवि को अधिक स्पष्टता देने के लिए ये प्रावधान किया गया है। इसके तहत आप देखेंगे कोई भी व्यक्ति है, इसको ऐसे करों को देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा जो किसी विशेष धर्म या धार्मिक संप्रदाय की अभिवृद्धि या पोषण के लिए लगाया गया हो, उसके लिए खर्च किया जा रहा हो। तो इससे स्वतंत्रता दी गई है आर्टिकल 27 में। आर्टिकल 28 में दिया गया है कुछ शिक्षा संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा या फिर धार्मिक उपासना में उपस्थित होने के बारे में स्वतंत्रता। तो आर्टिकल 28 से प्रावधान करता है कि शिक्षण संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा, धार्मिक उपासना में उपस्थित होने के संबंध में स्वतंत्रता दी जाएगी। जैसे कि राज्य निधि से जो पूर्णतः पोषित कोई शिक्षण संस्थान है, इसमें कोई भी धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। ऐसा दूसरा प्रावधान ये दिया गया है कि ऐसे शिक्षण संस्थान जिनका प्रशासन राज्य करता है, किंतु किसी ऐसे ट्रस्ट के अधीन स्थापित हुई है जिसके अनुसार उस संस्था में धार्मिक शिक्षा देना आवश्यक है, तो वहाँ धार्मिक शिक्षा दी जा सकती है। राज्य से मान्यता प्राप्त या राज्य निधि की सहायता से शिक्षण संस्था में धार्मिक शिक्षा में भाग लेने वाले या फिर धार्मिक उपासना में उपस्थित होने के लिए तब तक बाध्य नहीं किया जाएगा जब तक कि उस व्यक्ति ने या फिर यदि कोई अवयस्क है तो उसके संरक्षण ने अपनी सहमति नहीं दे दी है। तो ये कुछ प्रावधान आर्टिकल 28 के तहत प्रोवाइड किए गए हैं। ये हो गया धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, जो कि चौथा अधिकार हम लोगों ने पढ़ लिया है। अब अगला देखते हैं, ये अधिकार है सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार। इसमें आता है आर्टिकल 29 और आर्टिकल 23, जो कि पांचवा अधिकार अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहले आता है आर्टिकल 29, इंपॉर्टेंट है, अल्पसंख्यकों की भाषा, लिपि और संस्कृति की सुरक्षा की जाएगी इसमें। तो प्रत्येक नागरिक को अपनी विशेष भाषा, लिपि या फिर संस्कृति को बनाए रखने का अधिकार होगा। राज्य द्वारा पोषित या फिर राज्य निधि की सहायता से प्राप्त किसी शिक्षण संस्थान में प्रवेश से किसी भी नागरिक को केवल धर्म, मूल वंश, जाति, भाषा या इनमें से किसी भी आधार पर वंचित नहीं किया जाएगा। ये आर्टिकल 29 में दिया गया है। इसके बाद आ जाता है आर्टिकल 30, जिसमें शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार है। धर्म या फिर भाषा पर आधारित सभी अल्पसंख्यक वर्गों को अपनी रुचि के अनुसार शिक्षण संस्थाओं की स्थापना करने का, उनका प्रशासन करने का अधिकार होगा, ऐसा इस आर्टिकल के तहत कहा गया है। इसी के तहत ये भी प्रावधान किया गया है कि अल्पसंख्यक शिक्षण संस्थानों की संपत्ति के अनिवार्य अर्जन के लिए विधि बनाते समय राज्य यह सुनिश्चित करेगा कि इसके लिए अल्पसंख्यक शिक्षण संस्थान को उचित रकम दी जाए। और ये भी प्रावधान है कि शिक्षण संस्थानों को सहायता देने में राज्य इस आधार पर भेदभाव बिल्कुल भी नहीं करेगा कि वह धर्म या भाषा पर आधारित किसी अल्पसंख्यक वर्ग के प्रबंध में है। तो ये दोनों आर्टिकल हमने पढ़े सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार में। अब आगे हम लोग डिस्कस करेंगे संवैधानिक उपचारों का अधिकार। सबसे पहले आर्टिकल 32 देखते हैं, इसके बाद जो आर्टिकल दिए गए हैं इनको एक एक करके हम लोग डिस्कस कर लेंगे।
तो ये सातवां मौलिक अधिकार है आर्टिकल 32, जिसके तहत रिट सहित मौलिक अधिकारों को लागू करने के उपाय दिए गए हैं। अर्थात मूल अधिकारों के उल्लंघन की स्थिति में आर्टिकल 32 के द्वारा संवैधानिक उपचारों के माध्यम से मूल अधिकारों के संरक्षण का प्रावधान किया गया है। इसीलिए इसे सभी मूल अधिकारों का आधारभूत माना गया है और डॉक्टर अंबेडकर भी इसे कहते हैं कि यह संविधान की आत्मा है। यह आर्टिकल 32 ही डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था संविधान की आत्मा। इस अनुच्छेद के तहत सर्वोच्च न्यायालय में सीधे जाने का अधिकार दिया गया है और ये भी प्रावधान स्वयं में एक मूल अधिकार होता है। इस अनुच्छेद के तहत प्रत्येक व्यक्ति को विधायिका और कार्यपालिका दोनों के विरुद्ध संरक्षण प्रदान किया गया है। जैसे कि मूल अधिकारों को प्रवर्तित कराने के लिए सर्वोच्च न्यायालय में अपील करने का अधिकार दिया गया है। मूल अधिकारों को प्रवर्तित कराने के लिए सर्वोच्च न्यायालय निर्देश, आदेश या फिर रिट भी जारी कर सकता है। और यहाँ रिट के अंतर्गत बंदी प्रत्यक्षीकरण आता है, परमादेश आता है, प्रतिषेध आता है, अधिकार प्रच्छा आता है और उत्प्रेषण रिट, ये सारी शामिल है। संसद को यह शक्ति दी गई है कि वह विधि द्वारा सर्वोच्च न्यायालय की इन शक्तियों को किसी अन्य न्यायालय को भी प्रदान कर सकता है और इसी के तहत संविधान में दिए गए प्रावधानों के अलावा इस अनुच्छेद द्वारा प्राप्त अधिकारों को निलंबित नहीं किया जा सकता। यही एक ऐसा प्रावधान है जिसके तहत कहा जा सकता है कि सर्वोच्च न्यायालय को मूल अधिकारों का संरक्षक कहा गया है। ये पांच रिट कौन कौन सी हैं एक बार फिर से देख लीजिए। इसमें बंदी प्रत्यक्षीकरण आता है, दूसरा आ जाता है परमादेश, फिर है प्रतिषेध, इसके अलावा आता है अधिकार प्रच्छा, उत्प्रेषण रिट। ये सारी रिट हैं, इनके बारे में आगे डिस्कस करेंगे। जैसे ही प्रश्न आगे आते जाएंगे उनको हम लोग हल करते हुए इनको भी डिस्कस कर लेंगे। तो ये हो गया छठा अधिकार। तो कुल छह मौलिक अधिकार हैं जिनको अब तक हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। अब इसके बाद हमें उन भी अधिकारों को पढ़ना है या जो हटा दिए गए हैं, जैसे कि संपत्ति का अधिकार है आर्टिकल इकतीस में आता है, वो हटा दिया गया है। लेकिन मूल अधिकारों पर कुछ प्रतिबंध भी लगाए गए हैं, उनको भी देख लेते हैं। जैसे कि आर्टिकल थर्टी थ्री है, इस भाग द्वारा प्रदत्त अधिकारों को बलों आदि को लागू होने में उपांतरण करने की संसद की शक्ति है। अर्थात फिर से समझिए, आर्टिकल तैंतीस के तहत संसद विधि द्वारा सैन्य बल, अर्धसैन्य बल, पुलिस हो बल हो गया या फिर सूचना एजेंसी हो गई, इनमें कार्यरत व्यक्तियों के मूल अधिकारों को प्रतिबंधित कर सकती है। और इस संबंध में संसद द्वारा सेना अधिनियम 1950 लाया गया, वायुसेना अधिनियम हो गया 1950 का, और इसी प्रकार नौसेना अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन, इस तरह के कुछ अधिनियम लागू किए गए और भी अधिनियम हैं। लेकिन यहाँ पर सामान्य सी जानकारी ये दी गई है कि जैसे कि पुलिस बल हो गया, सेना बल हो गए, इनको मौलिक अधिकार वो जो आम नागरिक को प्राप्त हैं वो सारे अधिकार नहीं प्रदान किए गए हैं, उन पर युक्ति युक्त प्रतिबंध लगाए गए हैं। इसके अलावा एक और आर्टिकल आपको याद करना है, आर्टिकल 35, इस भाग के उपबंधों को प्रभावी करने का विधान, अर्थात इसके तहत मूल अधिकारों के प्रावधान को प्रभावी बनाने हेतु संसद को शक्ति दी गई है और यह शक्ति राज्य विधानमंडल को नहीं दी गई है, याद रखिएगा। तो ऐसी शक्ति किसको दी गई है? सिर्फ संसद के पास है। आर्टिकल 34 भी देख लीजिए रह गया, जब किसी क्षेत्र में सेना विधि प्रवृत्त है तब इस भाग द्वारा प्रदत्त अधिकारों का निर्बंधन होगा। अर्थात आर्टिकल 34 के तहत संसद किसी क्षेत्र में सैन्य कानून लागू कर सकती है तथा इस आधार पर उस क्षेत्र में निवास करने वाले व्यक्तियों के मूल अधिकारों को प्रतिबंधित किया जा सकता है। तो जब भी सैन्य कानून लागू होगा तब मौलिक अधिकारों को निरस्त किया जाएगा, प्रतिबंधित किया जाएगा। इसके बारे में आर्टिकल 34 में दिया गया है। बाकी जो आर्टिकल 31 है इसको निरस्त कर दिया गया था, संपत्ति का अधिकार है। आगे हम लोग इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो आर्टिकल 31 को भी एक बार मैं समझाना चाहूँगी कि आर्टिकल 31 के तहत संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार घोषित किया गया था, लेकिन जब सरकार द्वारा जमींदारी उन्मूलन और भूमि सुधार हुआ तो इसके लिए कानून बनाए जाने लगे, तो न्यायालय में इन कानूनों को इस आधार पर चुनौती दी गई कि संपत्ति के मूल अधिकारों का उल्लंघन कर रहे हैं। तो ऐसे में संसद द्वारा प्रथम संविधान संशोधन लाया जाता है 1951 में, और इसके तहत ये आर्टिकल 31 है, इसके देखेंगे आर्टिकल 31 का का दिया गया है, खा दिया गया है, गा दिया गया है और घा भी दिया गया है। तो इनको क्या किया गया, यह थर्टी वन ए आर्टिकल है, इसके तहत ये प्रावधान किया गया कि राज्य को यह अधिकार होगा कि वह संपदा के अनिवार्य अधिग्रहण के लिए प्रावधान कर सकती है, और वहीं नवी अनुसूची में भूमि सुधार से संबंधित कानूनों को शामिल करने का प्रावधान किया गया। आर्टिकल थर्टी वन बी है, इसके माध्यम से यह निर्धारित किया गया कि नवी अनुसूची में जो शामिल विषय हैं वो न्यायिक समीक्षा के दायरे से बाहर कर दिए जाएंगे। तो इसी प्रकार संपत्ति के अधिकार दिए गए हैं, इसको हम लोग आगे भी डिस्कस करेंगे जब 300 ए आर्टिकल तक पहुंचेंगे। जो संपत्ति का अधिकार है, विधिक अधिकार बनाया गया था, इस बारे में डिस्कस कर लेंगे। अभी मौलिक अधिकार की बात हो रही तो इसको मैंने कंप्लीट किया है। अभी तक आप सारे मौलिक अधिकार पढ़ चुके हैं, लेकिन इनसे संबंधित और भी कुछ प्रावधान है और भी कुछ तथ्य हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, वो हम लोग अगली क्लास में डिस्कस करेंगे। और अगली क्लास में ये जो पार्ट थ्री है या फिर जो ये चैप्टर चल रहा है वो कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। आई होप आपको समझ में आया होगा। कहीं भी डाउट लग रहा है, किसी भी आर्टिकल में आपको कंफ्यूजन है, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लोगों को शेयर करते रहिए। इसकी पीडीएफ प्राप्त करनी है, डिटेल वीडियो देखना है या वीडियो क्लासेस चाहिए आपके कोर्स की प्रिपरेशन के लिए, आप जिस भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं आप इन पेड ग्रुप के लिए जानकारी ले सकते हैं कॉल या मैसेज करके, या फिर गूगल प्ले स्टोर से study for civil services का ऐप डाउनलोड करके अपना कोर्स परचेज कर सकते हैं। Gyan sir कूपन कोड है, ट्वेंटी परसेंट का तुरंत डिस्काउंट मिल जाएगा। मैं मिल।